गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अंतिम चरण जो साधना का ध्यान के रूप में रह गया था, जो पांच साधनाएं आपको बताई थी, उनमें अंतिम चरण है मुद्रा। कल आपको सो अहम साधना के बारे में बताया गया था। जप कहते हैं, जप जप नहीं किया, स्वतः चल रहा है, उसी को अजपा जप कहते हैं। बड़े अच्छे से सो अहम के बाद में अपनी इंद्री उसको ग्रंथियों को जगाने की आवश्यकता है। जो रस छोड़ती हैं उन ग्रंथियों को जगाने की आवश्यकता है। और उस ग्रंथियों को जगाने के लिए उनको कहते हैं बंद या मुद्रा। इसका जो विस्तृत वर्णन परम पूज्य गुरुदेव ने बताया है वो घरंड संहिता है, उसके अंदर और शिव संहिता के अंदर इसका उल्लेख बताया है। और गुरुदेव ने कहा है कि गोरखनाथ जी इसके सिद्ध योगी थे। उन्होंने गोरक्ष पद्धति साधना का विस्तार किया था। बंद मुद्रा में जालंधर मुद्रा, मूल बंद, उड्डियान बंद ये प्रमुख हैं। महाबंद और त्रिबंध इन्हीं के संयोग से बनते हैं। शक्ति चालनी मुद्रा भी इसी को कहते हैं जो शक्ति का संचालन करती है। मुद्रा और बंधों का युग्म है, दोनों की गणना एक ही स्थिति में होती है। मुद्राओं में खेचरी मुद्रा को गायत्री उपासना का उच्च स्तरीय साधना में प्रमुखता दी गई है। और क्या है? जिव्या को पलट करके जो हमारा काग है उसमें एक चंचू प्रदेश है, चंचू प्रदेश, उसको सहलाना, उसको छूना। इस सिर को ब्रह्मांड की संज्ञा दी गई है। जिस तरह से मां के स्तन का पान किया जाता है, ऐसे ही कुदरत ने एक चंचू प्रदेश हमारे काग के अंदर विराजमान करके रखा है। उसके पोल में द्रव्य भरा है, उसी को क्षीर सागर कहते हैं। उसी के मध्य में अवस्थित षटचक्र, सहस्र चक्र को सहस्र फन वाला शेष सर्प कहा गया है, जिस पर भगवान विष्णु विराजमान रहते हैं। तीनों देव, तीनों लोक इसी गहवार में अपनी भूमिका को निभाते हैं। जब आपकी भावनिष्ठा इनके साथ जाकर के जुड़ जाती है तो उसके जुड़ने के कारण जो रस की आपको अनुभूति होती है, उससे सोए हुए भगवान आपके अंतःकरण में जगने लग जाते हैं। आपकी निष्ठा उसी तरफ क्रियाशील होती हुई चली जाती है। इसमें तालु तल की कितनी ही उपमाएं दी गई हैं। आकाश में टंगे हुए जिस तरह से तारकों की तरह से छोटे छोटे कोष्टक होते हैं, ये मधु अपने अंदर से निसृत करते हैं, टपकाते रहते हैं, जिसको जीव चखता हुआ उस सोम रस का पान करता है। काक चंचू को कामधेनु गो का स्तन बताया गया है।
और अमृत कलश इसी शीर्ष भाग को कहा है। अमृत वर्षा की कुछ बूंदें जो टपकती हैं, ऐसे ऐसे अनेकों प्रतिपादन विभिन्न साधना विज्ञानियों के द्वारा देते हुए दिए गए हैं। खेचरी मुद्रा के सहारे तालु संस्थान के साथ जिव्या के अग्रभाग का समन्वय करते हुए क्रमशः कई प्रकार की मधुर संवेदनाएं आपके अंदर उभरती हैं। तंत्र ग्रंथों में इसे रति क्रिया से के समतुल्य अनुभूति कहा गया है। उसका नाम आत्मरति बताया गया है। माता के स्तन से दूध पीते समय बालक को जैसी तुष्टि पुष्टि और संतुष्टि का आनंद का अनुभव मिलता है, वैसे ही खेचरी मुद्रा से उसके अभ्यास से हमें मिलता है। खे जो कहते हैं वो आकाश को कहते हैं और चर कहते हैं रमण को, यानी कि आकाश में रमण करना, उसको खेचरी मुद्रा कहा गया है। मैं ये कहूंगा, मेरी अपनी निजी पकड़ इस क्षेत्र में अभी कोई नहीं है। खेचरी मुद्रा में मेरी अपनी निजी पकड़ कोई नहीं है, मेरी साधना इस क्षेत्र में अभी नहीं है। मैंने प्रयास भी किए परंतु मुझसे हुआ नहीं, इसलिए मेरा इस क्षेत्र में अनुभव नहीं है। आप प्रयास करके देखिए, अपनी जीभ को पलटाएं, जैसे किसी चीज पानी को पी, जीभ अपने चंचु क्षेत्र के साथ छुआने का प्रयास करें। से निकल करके महसूस किया और उस उस खुले पता है जिसको आकाश में विचरण करके वो महसूस करता है। दोनों अनुभूतियों में एक ही आत्मा काम कर रही है। एक बंधन है और एक मुक्ति है।
अगर इस प्रकार साधना के सारे बम बंधनों से मुक्त होकर के स्वच्छता पूर्वक अभिष्ट दिशा में उड़ चलने की अवसर आपको मिले तो उस मुद्रा का नाम खेचरी मुद्रा है। साधना में सफलता मिलने पर साधक को जीवन मुक्ति मिलने की स्थिति तक लेकर के जाती है। ब्रह्मलोक, विष्णुलोक, शिवलोक है। तालु को उसका प्रवेश द्वार माना गया है। द्वार खटखटाने पर खोलने वाले उसे खोल देते हैं। तालु और जिव्या के मध्य में अग्रभाग का उस अनुरोध पर प्रवेश की संभावना बढ़ती हुई चली जाती है। बच्चा स्तनपान करता है तो उसे दूध मिलने लगता है। खेचरी मुद्रा के अभ्यास को अपने उद्देश्यों के द्वारा उसको आगे बढ़ने के लिए मिलती जुलती जो प्रक्रिया है उसको समझा जाना चाहिए और इस क्षेत्र में अपने आप को अग्रसर करना चाहिए। योगाभ्यास के इस प्रकरण में आज का जो अंतिम अभ्यास है उसको मुद्रा कहा गया है, क्योंकि जैसा मैंने अभी कहा कि मेरा इस बारे में एक्सपीरियंस बिल्कुल जीरो है। परम पूज्य गुरुदेव के विचार के अनुसार जितना मैंने समझा और जाना वो आपको बताया। मैं नहीं कर सका, आप करके देख लिए, मैं भी करूंगा, आप भी कर लीजिए। जिनको हो जाए उनको इसमें रसानुभूति होने लगेगी, वो हमें बताएं। ध्यान, नाद, त्राटक, प्राणायाम को पूर्व चरणों की तुलना में किसी प्रकार कम नहीं कहा जा सकता। उसमें से कौन किसे किस तरह कितनी मात्रा में संपन्न कर सके, अपनी स्थिति का उचित पर्यवेक्षण करते हुए आपको अनुभवी साधक बनना है। अनुभवी साधक बनना है। मैंने सहर्ष स्वीकार किया है कि मुद्रा में मेरा कोई अभ्यास नहीं है। ऐसे ही पांचों में से किसी एक को भी आपने पकड़ लिया तो निर्धारण फिर आपका ऊपर वाला करेगा। आपकी स्थिति कितनी ऊंची हो जाएगी इसका निर्धारण ऊपर वाला गुरुदेव करेंगे। आज मैं एक बात आपको कहना चाहता हूं कि इन सिद्धियों को सही दिशा में, निश्चित दिशा में कैसे लेकर के जाया जाए, इनको दिशा दी जाए और कैसे दी जाए। अब मैं उस बात पर आना चाहता हूं। मैंने आपको पहले बताया था, भौतिक संसार के अंदर तप और संयम, संयम और तप, संयम से तप, संयम ही बदला हुआ रूप तप है। और आत्मिक क्षेत्र में योग और सिद्धि, योग और सिद्धि दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। अब मैं आपको उस क्षेत्र में उस तरफ लेकर के जाना चाहता हूं जिससे सिद्धियों की दिशा आपकी खुलती चली जाए। मन का स्वभाव है चंचलता, और संसार में प्रसिद्ध है उसकी चंचलता। एक सेकंड भी वो गंवाता नहीं है। आप जान लेना, आप गंवाते होगे, आपका मन एक सेकंड भी आपका गंवाता नहीं है। हर क्षण क्षण में वो अस्त व्यस्त बना करके इधर उधर उड़ता फिरता रहता है। कारण, एक स्थान पर टिक सकने का उसका स्वभाव नहीं है। अब बस एक ही बात आपको करनी है। ये तो मान लिया कि उसका स्वभाव इस स्तर का नहीं है कि वो चुप बैठ सके, एक सेकंड को भी जाया कर सके। आपको केवल एक ही काम करना है कि उसको सही दिशा देनी है। एक बात सिद्ध हो गई कि वो एक सेकंड भी खराब नहीं करता, इसलिए आपको उसको सही दिशा देनी पड़ेगी। गंभीरतापूर्वक सोच लीजिए, गंभीरतापूर्वक सोच लीजिए। दिशा आपको देनी है।
उसका एक ही साधन बनेगा, तन्मयता पूर्वक कार्य को करना, तन्मयता पूर्वक तल्लीन होकर के कार्य को करना। उसके बिना वो संभव नहीं है, उसके बिना वो संभव नहीं है। एकाग्रता और तत्परता के बिना किसी भी कार्य में सफलता नहीं मिलेगी। अब तत्परता का गुण का तुम्हें पता लग गया, वो तुम्हारे मन का गुण है। तत्परता जो है वो मन का गुण है, उसका तुम्हें पता लग गया कि वो एक सेकंड भी जाया नहीं करता। मैं फिर से बोल रहा हूं, मेरी बात को ठीक से समझ लें। आपके ही पास है, आपका ही मन है, आपका ही गुण है उसके अंदर तत्परता का। अब दूसरा गुण है तन्मयता का। तन्मयता का अगर आप जीवन की सफलता को पाना चाहते हैं तो कार्य को दत्तचित्त होकर के संपन्न करने की अभिरुचि अपने अंदर जगाएं। चंचलता प्रगति पथ की सबसे बड़ी बाधा है। बाधा इसलिए है वो आपसे वो आपके कंट्रोल से बाहर चला जाता है। इसलिए जिस सफलता को पाना चाहते हैं वो चंचलता के कारण, हमारी पकड़ ना हो पाने के कारण वो हमसे आगे निकल जाता है। इसके लिए सुयोग्य व्यक्ति पग पग पर ठोकरे खाते हुए असफल होते रहते हैं, परंतु अपने प्रयास को नहीं छोड़ते हैं, अपने प्रयास को नहीं छोड़ते हैं। भौतिक क्षेत्र की भांति आत्मिक क्षेत्र की सफलताएं भी चंचलता और चित्तवृत्तियों के निरोध और परिष्कार पर निर्भर करती हैं। योग की परिभाषा करते हुए महर्षि पतंजलि ने कहा है, चित्तवृत्ति निरोध है योग है। चित्तवृत्तियों का निरोध कर लेना, यानी कि उनको पकड़ में कर लेना, यही योग है।
इस चित्तवृत्ति को दो रूपों में देखा जा सकता है, दो रूपों में। एक तो अस्थिर चंचलता, दूसरे पार्श्विक कुसंस्कारों की ओर रुझान। भाई बहुत अच्छे से सुन लेना बात को। एक को तो अस्थिर चंचलता, मन की अस्थिरता, चंचलता, और दूसरी पार्श्विक कुसंस्कार जो मन के साथ लगे हुए हैं, पार्श्विक कुसंस्कार जो मन के साथ लगे हुए हैं, जो जन्म जन्मांतरों के हैं, इस जन्म के नहीं है, जन्म जन्मांतरों के हैं। इन दोनों अवांछनीयताओं पर नियंत्रण स्थापित करना, इन दोनों पर ही आत्मनियंत्रण स्थापित करना, चित्तवृत्ति निरोध इसी को कहते हैं और इसी को योग कहते हैं। पार्श्विक वृत्तियां और मन की चंचलता दोनों को आप अपने कंट्रोल में ले लेना, तभी आपके अंदर निरोध की, योग की जो साधना है वो शुरू होती है। लंबे समय से संग्रहित कुसंस्कार पशुवृत्तियों को परिवर्तित कर उच्च स्तरीय दिव्य आस्थाओं के द्वारा उनको स्वरूप देने की प्रक्रिया योग कहलाती है। इसके लिए प्रचंड पुरुषार्थ अपेक्षित है, प्रचंड पुरुषार्थ अपेक्षित है। शरीर को सक्रिय, मन को संतुलित और एकाग्र, इतना ही प्रबल पुरुषार्थ संभव है। एकाग्रता मन मस्तिष्क की एक व्यवस्थित चिंतन विधि है। इसके लिए आसन, प्राणायाम, ध्यान, धारणा आदि शारीरिक मानसिक प्रक्रियाएं अपनाई जाती हैं। ध्यान में मस्तिष्कीय अव्यवस्था और बिखराव पर नियंत्रण लगाया जाता है। साथ ही साथ अचेतन मन की गहन परतों में दबी हुई, पड़ी हुई विभूतियों को उभारा जाता है। अभी आपको बताया गया था, जब तक उसको जागृत नहीं नहीं होगा। एक बात तो निश्चित है, कि मन में उसको चंचलता मत कहिए, इतनी सामर्थ्य है, इतनी उछल कूद कर लेता है कि उसमें किसी भी तरह का प्रमाद आलस्य नहीं है। इसके कारण हम उसकी शक्ति का सदुपयोग नहीं कर पाते। अगर उसकी शक्ति का सदुपयोग करना चाहते हैं तो मन की जो चैतन्यता है, मन की जो क्रियाशीलता है, उसको अनुभव करें और अनुभव करते हुए उसे अपने जीवन में क्रियाशील करें। अगर ये हम करते हैं, अभ्यास करते हैं, प्रयास करते हैं, तो जो आपकी चेतना मन की चेतना के रूप में काम कर रही है, वह आपके उन कार्यों को अपने आप प्रक्रिया के रूप में लाती चली जाएगी। ध्यान धारणा से मस्तिष्क की अव्यवस्था और बिखराव पर नियंत्रण होता हुआ आपको दिखाई देगा। साथ ही साथ एक ही बात पर मैंने जोर दिया था, यहीं से अचेतन मन के ऊपर आपका प्रभाव जाना शुरू हो जाएगा। अचेतन मन की गहन परतों के अंदर जो छुपा हुआ विभूतियाँ हैं, उनको उभारा जा सकता है, उनको उभारा जा सकता है और उभार करके उनको क्रियाशील किया जा सकता है। इस अभ्यास में तरह-तरह की आकर्षक प्रतिभाएँ सामने रख करके अथवा उन्हें भावना क्षेत्र में बिठा करके उनके साथ एकाग्रता को जोड़ने का अभ्यास किया जाएगा। एकाग्रता को जोड़ने का अभ्यास कहा है मैंने, वो किया जाएगा।
प्रक्रिया मस्तिष्क को साधने की दिशा में एक अत्यंत छोटा सा प्रयास मात्र है। समग्र आध्यात्मिक प्रगति तभी संभव है जब अपनी चेतना को विश्व चेतना का घटक मान करके स्वार्थ की परमार्थ में विकसित किया जाए। स्वार्थ की जो स्थिति है उसे परमार्थ में विकसित किया जाए। योग का लक्ष्य है आत्मा की परमात्मा से मिलान। योग का जो अर्थ है आत्मा और परमात्मा दोनों मिलकर के एक हो जाएं, यही मिलान है। बड़े अच्छे से ये समझेंगे। व्यष्टि सत्ता का समष्टि सत्ता में समर्पण ही योग है। भावोत्कर्ष की साधना द्वारा ही ये संभव है। व्यक्तिवादी अहंता और स्वार्थवादी महत्वाकांक्षा में परिबद्ध मन को सार्वभौम चेतना से जोड़ करके अपने चिंतन और कृतित्व को उत्कृष्ट बनाना होगा। आध्यात्मिक प्रगति इसी को ही कहते हैं। सांसारिक प्रगति के लिए आदमी कितने प्रयास करता है, इसी तरह से आत्मिक प्रगति के भी प्रयास हमको करने पड़ेंगे। इसमें कुछ भी नहीं है। सही दिशा में चलने पर मनुष्य को देवत्व की प्रक्रिया का या देवत्व का उदय होना सुनिश्चित है। अगर आप चलेंगे तो वो प्रक्रिया चलने लग जाएगी और आपकी स्थिति में देवत्व उदय होने लग जाएगा। और अगर उसकी रसानुभूति आपको होने लग गई, वो राजमार्ग आपको मिल गया, तो तुरंत आपकी चेतना उसी तरफ परिवर्तित, डाइवर्ट जिसको कहते हैं, परिवर्तित होकर के रह जाएगी, अपने आप हो जाएगी। एक बार उस स्तर तक जाना है। या मैं फिर से कहूंगा, कोई व्यक्ति किसी भी चीज के लिए, किसी एक चीज के लिए अपनी विशेषताओं को जगाता है तो दुनिया उसको पूछती है, अपने लाभ के लिए, अपने लाभ के लिए। इसमें कुछ भी संदेह नहीं है। सही दिशा में चलने पर मनुष्य में देवत्व के उदय की प्रक्रिया परमार्थ के रूप में आरंभ होना जरूरी है, हो जाएगी। योग एकमात्र भाव प्रक्रिया है। योग जबरदस्ती नहीं है, आपकी स्वेच्छा है, आपकी स्वेच्छा है। योग एक भाव विज्ञान है। मैंने कल आपसे कहा था, अगर आपको याद हो, नहीं हो तो नोट करके रख लें, ये शब्द भी मैंने कल बोला था। ध्यान से भावना में मैच्योरिटी आती है, ध्यान से भावना में परिपक्वता आती है। अगर आप अपनी चेतना को, यानी समझ लेना सबसे दुनिया का बड़ा कार्य है अपनी चेतना को परिपक्व करना, संतुष्ट करना, तुष्ट पुष्ट करना, ये दुनिया का सबसे बड़ा कार्य है। अगर इस कार्य को हम कर सकें तो हमारी जितनी भी साधनाएं हैं वो सब साकार होती हुई चली जाएंगी। व्यक्ति व्यक्ति के साथ जुटता है, भीड़ इकट्ठी होती है, परंतु जुड़ाव इकट्ठा नहीं होता। स्वार्थ इकट्ठा होता है, स्वार्थ इकट्ठा होता है, परमार्थ इकट्ठा नहीं होता। चिरमिलन की भाव भूमिका की ओर जीव को बढ़ाता ले जाता है, उसको उस तरफ बढ़ाता हुआ ले जाता है, लघु को महान बनाता है। ये एक विद्या है। ये मूल लक्ष्य और विस्तृत उपेक्षित पड़ा हुआ है। तो भी आसन प्राणायाम ध्यान बद्ध मुद्रा में किया जा रहा है। अपनी संकीर्णता को मन की क्रीड़ा के अतिरिक्त और कुछ मत कहना। ये मन की केवल क्रियाशीलता है, क्रीड़ा है। आपको इससे ऊपर जाना है।
इसके अलावा कुछ भी नहीं है, सब बेकार की बातें हैं, सब इसी में छुपा हुआ है। योग की बहुत सारी प्रचलित धाराएँ हैं, उनमें से एक आश्रय लेकर के किसी का भी अतीन्द्रिय क्षमताओं को विकसित करने की प्रक्रिया को किया जा सकता है। कैसी बात समझ आई? किसी भी एक धारा को पकड़ करके आप, जो आपको रुचिकर लगे उसको पकड़ करके आप आगे बढ़ सकते हैं। वे चमत्कारी नहीं कही जा सकती, क्योंकि उनके पीछे काम करने वाली की भावना लगी हुई होती है। वो भावनाएँ जैसे जैसे होती जाती हैं वैसे ही मैच्योरिटी, परिपक्वता, जीवन का उद्देश्य आपके जीवन में परिष्कार के रूप में, आपके विकास के रूप में घटने लग जाता है। आप भी सोचते होंगे, चिंतन के द्वारा आत्मविकास, लोक परमार्थ कल्याण कैसे किया जाए, क्योंकि जब तक इंद्रियों की चंचलता हमको पकड़े हुए है या उसमें हम लिप्त हैं, तब तक स्थिरता आने का मतलब नहीं है। अचेतन मन का परिष्कार और उसका विकास ही इस स्थिति को संपन्न कर सकता है। मनोविकार बुद्धि क्षेत्र में नहीं, स्वभाव के अंतर्गत आदतें बन करके घूमते रहते हैं अचेतन मन में। उन्हीं को संस्कार भी कहते हैं। और वो सब क्योंकि स्वभाव में होते हैं, अभ्यास में होते हैं, इसलिए उनसे हमारी आदतें बन जाती हैं। अगर हमारा एक स्वभाव बन जाए कि हम अपने जीवन में गहराई में उतरना सीख लें, अच्छाई को अपना लें, बुराई को छोड़ दें, तो जीवन की वो प्रक्रिया जो वास्तव में साधना की प्रक्रिया है, वो हमारे साथ घटने और बढ़ने लग जाए। घटने से मतलब बुराई का घटना और बढ़ने से मतलब है अच्छाइयों का बढ़ना, वो हमारे साथ घटित होने लग जाए। अगर वो घटित होने लग गया, बुराइयों का छोड़ना और अच्छाइयों का जुड़ना, अगर ये दोनों काम चलना शुरू हो गए तो जो आपकी शक्ति बिखरी हुई है वो एक जगह इकट्ठी होने लग जाएगी और उसके इकट्ठा हो जाने से एक शक्ति आपके अंदर, सिंचित शक्ति अभ्यास के दबाव में आपके अंदर संग्रहित होती चली जाएगी। अपने ही निर्णय के, प्रयास के, इन आदतों के पीछे जो शक्ति काम करती है उसको अचेतन मन कहते हैं। शरीर की अनवरत गतिविधियों में सचेतन मन या जागृत मस्तिष्क की शक्ति जितना क्रियाशील होती जाती है उतना ही आत्म जागरण की तरफ को आप बढ़ते हुए चले जाते हैं। मांसपेशियों का अंकुचन प्रकुचन, पलकों का निमेष उन्मेष प्रक्रियाओं के रूप में आपके जीवन के अंदर क्रियाशील होता हुआ देखा जाता है। सोचने की बात है, जरा सोचिए जो कुछ कहा जा रहा है उसको क्रियाशील करना है, जागृत करना है। जैसे भूख प्यास पेट को पता लगती है, फेफड़े का श्वास पर श्वास का पता लगता है, फेफड़ा ही तो काम करता है सांस के अंदर। जैसे शरीर के अंदर पेट काम करता है, ऐसे ही फेफड़ा भी काम करता है। अगर उसको सांस नहीं मिलता है तो वो भी तड़फ जाता है। मन की चंचलता की बात मैंने आपसे की है, आप मेरे से स्थिरता की बात करिए, आप मेरे से स्थिरता की बात करिए जिससे स्थिरता मेरे जीवन में पैदा हो जाए। जब तक नहीं किया जाएगा ये मात्र एक दिखावा बन करके रह जाएगा, इसका कोई भी निर्णय निकल करके नहीं आएगा। आप खाली जबान कितनी ही चलाते रहिए, उसका कोई फायदा नहीं होने वाला। आदमी जोर लगाता रहता है परंतु कर नहीं पाता। इसलिए एक साधक के रूप में अपने आप को निकालना और अपने आप को क्रियाशील करना, यही हमारे जीवन का उद्देश्य है। इसी बात को कल मैं और विस्तार से समझा करके ये प्रयास करूंगा, आपसे प्रार्थना करूंगा, तुम्हारी सफलता में ही मेरी सफलता है। अगर तुम इसे क्रियाशील कर सको चरणबद्ध तरीके से, अचेतन मन के नियंत्रण से जो क्रिया चलती है वो हार्मोन्स ग्रंथियों से लेकर के प्राणों के अनवरत रूप में अचेतन पर अपने प्रभाव को डालती है। मनोविकारों के कारण शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य चौपट हो जाता है और सद्भावनाओं के आधार पर व्यक्तित्व के सभी पक्षों का समुन्नत विकास होता हुआ चला जाता है और वो संस्थान की संरचना के रूप में उसका कारण बन जाता है। कैसी बात समझ आई? इसलिए अच्छा है इस विषय को कल छेड़ेंगे। उत्पात और पतन के बीच में व्यक्तित्व की सुविस्तृत जड़ें बीजारोपण करके उसको जगाएंगे, ऐसा प्रयास करेंगे। यही भाव रखते हुए आज की बात को मैं संपन्न कर रहा हूं। कल फिर इसी बात के सरल अभ्यास की बात करेंगे। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।